Hello friends, Radhe Radhe. और आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो मेरी आवाज़ ना थोड़ी भारी हो गई है, तो घर में बच्चे बहुत ज़्यादा हैं ना, इसलिए बहुत ज़्यादा चिल्लाना पड़ता है उन लोग के पीछे, इसी वजह से जो आवाज़ है ना मेरी वो भारी हो गई है। पर मैं अभी गर्म पानी से गलेला कर रही हूँ, कुछ दिन में ठीक हो जाएगा। और आज जो है ना इतनी भीड़ आप देख रहे हैं, तो मम्मी आज वैष्णो देवी जा रही हैं, तो इसीलिए जो आसपास के पड़ोसी हैं, बाकी तो अपने घर के ही मेंबर हैं, और आसपास के जो पड़ोसी हैं वो लोग भी आए हैं मम्मी को मतलब विदाई देने के लिए कि अच्छे अच्छे उनका जो यात्रा है वो अच्छे तरीके से हो जाए।
माता दी जय माता दी जय माता दी जय माता दी।
जय माता दी।
जा रही हूँ वैष्णो देवी, हमरे बच्चन के रक्षा करना माँ। जय माता दी जय जय माता दी जय माता दी। तू जय करता जय माता दी जय माता दी जय माता दी।
देखिए सारे मोहल्ले के लोग आए हुए हैं।
सभी लोग आए हैं छोड़ने के लिए मम्मी को। मम्मी जा रही है वैष्णो देवी, तो आए हैं सब लोग छोड़ने के लिए। वो हमारी गुड़िया दीदी, वो भाभी हैं, सब पड़ोसन वो लोग आए हैं छोड़ने के लिए मम्मी को। सब अपना अपना कुछ ना कुछ लाए हैं कि मतलब धाम पे कुछ ना कुछ हमारे कमाई का अंश मतलब पहुंच जाए वहाँ धाम पे, तो वही सब लोग आए हैं।
माता रानी सबको बुलाए, सबको दर्शन दे।
माता रानी सबको बुलाए, सबको दर्शन दे। लीजिए मम्मी से बात करिए।
मैं जा रही हूँ माँ वैष्णो, न माता रानी सबको दर्शन दें।
तेज बोला, सुनाई नहीं दे रहा
सब हमारे जितना बाल गोपाल हैं, जितना हमारे सब अड़ोसी पड़ोसी के लड़के हैं, सब हमारे बच्चे हैं, जा रहे हैं, सबको माता रानी कल्याण करना।
जैसे फ्रेंड्स आप फ्रेंड्स आप लोग के लिए भी मैं प्रार्थना करूंगी।
हे फ्रेंड्स, हाँ फ्रेंड्स, आपके लिए मैं प्रार्थना करूँगी।
मम्मी मेरी बोल नहीं पा रही है, तो वही वो शर्मा गई कि कैसे बोलूँ, और वही हंसने लगी। तो प्लीज़ आप इसे इग्नोर करिएगा। और अभी मैं जब वो निकलेंगी तो मैं आप लोग को दिखाऊंगी। अभी आई थी तो मैं अभी मंदिर से वो आई थी तो मैंने मिलवा दिया आप लोग से। और अभी जब वो निकलेंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी भी। खाना वगैरह कुछ नहीं हमने बनाया है, सिर्फ मम्मी की तैयारी का ही चीज़ बनाया है, जैसे कि ठेकुआ। और बिल्कुल टाइम नहीं था कि मैं मतलब वीडियो शूट कर पाऊँ, और तबीयत भी सही नहीं था तो इसलिए वीडियो भी मैं नहीं बना पाई। तो अभी मैं मम्मी जब जाएंगी तो दिखाऊंगी। ज़्यादा कुछ नहीं बनाया आज, मम्मी का सावन का सोमवार का फास्ट भी है, तो वो ज़्यादा कुछ भी नहीं लेके जा रही हैं, सिर्फ वही मूँगफली का दाना फ्राई कर दिया था और फ्रूट्स रख दिया है और बस, और कुछ नहीं। और कोई रास्ते के लिए मैंने एक्स्ट्रा कोई खाना हम सभी ने कुछ नहीं बनाया उनके लिए, बस वही मूंगफली फ्राई है, पानी है, गुड़ है। तो इसलिए मैं कोई मतलब खाने की चीज़ आप लोग के साथ शेयर नहीं कर पाई हूँ। तो अभी मिलते हैं, मम्मी जब बस में जाएंगी उनको विदा करेंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड आप भी प्रार्थना करिएगा कि अच्छे अच्छे वो जाएं और अच्छे अच्छे वो घर पे आएँ, ताकि उनका यात्रा जो है वो यात्रा सफल हो, मंगलमय हो। तो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में।
तो फ्रेंड्स मम्मी ने कर ही ली वैष्णो देवी जाने की तैयारी और वो सेकंड टाइम जा रही हैं वैष्णो देवी।
देखिए फ्रेंड्स, ये भाभी है। जय माता दी बोलिए, जय माता दी, जय माता दी बोलिए, जय माता दी, जय माता, जय माता दी।
अरे माता रानी यात्रा सफल करे।
सही में ही माता दी।
मामी पैर ना छुए जाए, इतना लमन पागल है लमन के का बताई। देखिए कान्हा जी लीजिए।
अच्छा वो लोग नहीं जा रहे हैं क्या? कान्हा जा रही है, सब लोग साथ जाइएगा, यात्रा मंगलमय करिएगा।
नमस्ते।
जय माता दी, बोलो सच्चे दरबार की जय, बोलो पहाड़े वाली माता की जय।
जय माता दी। वैष्णव
और क्या बोला जाता है? मम्मी कहाँ गई? मम्मी मम्मी रुकिए।
बोलो माँ वैष्णो की जय, अर्ध कुमारी की जय, माता दी जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।
नो
रहा बेटा तार संग रह।
तो फ्रेंड्स मम्मी ने कर ही ली वैष्णो देवी माता जाने की तैयारी और ये सेकंड टाइम जा रही हैं। फर्स्ट टाइम ये दो साल पहले गई थी और अभी ये हमारे जो पड़ोसी हैं उनके साथ उनकी पूरी फैमिली जा रही है, मम्मी सिर्फ अकेली जा रही हैं अभी। और इसीलिए हम मायके आए थे कि मम्मी वहाँ जाएंगी, वैष्णो देवी जब जाएंगी तो हम यहाँ पे रहेंगे और वापस आएंगे तो उनका प्रसाद लेकर ही हम आएंगे। और मिल लीजिए हमारे भाई से, उन्हें राधे राधे बोल दीजिए।
का पैर छू रही हैं, जो बड़े बुजुर्ग हैं उन सभी लोगों का वो पैर छू रही हैं।
तो अभी देखिए सब लोग तैयार हो गए हैं।
तो अभी वही सबके घर वही सबके घर वो जा कर के छू रही हैं और हम किसी के घर के अंदर ले नहीं जा सकते ना, इसलिए हम यहाँ पे स्टॉप कर दे रहे हैं।
और
तो बाहर का ही मैं दिखा रही हूँ, अंदर का नहीं दिखा रही हूँ। तो ये चलो
तो फ्रेंड्स जैसे मम्मी जो यहाँ के मतलब बुज़ुर्ग लोग हैं, मम्मी से जो उम्र में बड़े हैं, उनका मम्मी जो है आशीर्वाद ले रही हैं कि अच्छे से हमारा दर्शन हो जाए। तो वही मम्मी सबके घरों में जाके उनसे आशीर्वाद ले रही हैं बुज़ुर्ग लोग से। तो मैं किसी के घर के अंदर का नहीं दिखा सकती आपको ना, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि बहुत लोग नहीं चाहते हैं कि हाँ मतलब कैमरे के सामने आना। तो इसीलिए मैं बाहर से गेट पे ही थोड़ा थोड़ा कर ली थी, अंदर किसी घर के अंदर किसी का मैंने नहीं किया था। और जब हम रास्ते में जा रहे थे ना तो फ्रूट्स आया था और हमने वहाँ से मम्मी के लिए कुछ फ्रूट्स भी ले लिए, क्योंकि आज उनका फास्ट है तो इसीलिए उन्हें दे देंगे और वो रास्ते में भूख लगेगा तो अपना खा लेंगी।
हेलो फ्रेंड्स, मेरी बच्ची, हेलो फ्रेंड्स, मेरी बच्ची बहुत मदद कर, मेहनत कर रही है, दया करना, इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना। तो फ्रेंड्स सहारा लगना, मैं सबसे हाथ जोड़ती हूँ, मेरे बच्ची पे दया करना। जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।
जय माता दी, जय
जा रहे हैं माता जी, आप लोग के लिए हम भी आराधना करेंगे, आप लोग के सुखियों खुशियों को मनोकामना पूर्ण करेंगे। फ्रेंड्स प्लीज फ्रेंड्स हमारे बच्ची को मदद करना। जय माता दी, जय माता
जय माता दी, जय माता दी।
फ्रेंड्स, मम्मी मेरी मेहनत देख रही थी कि मैं यूट्यूब के लिए कितनी मेहनत कर रही हूँ, तो वही वो बोल रही थी कि मैं भी कुछ बातें करूँगी तुम्हारे फ्रेंड्स लोग से, तो वही मैंने बातें करा दी है आप लोग से।
हाँ ठीक है, ठीक है, चलिए अच्छे से चलिए। रुको दीदी, रुको रुको। तो अभी हम घर आ रहे हैं और अभी तक बस नहीं आई थी, वरना मैं बस तक आपको दिखाती कि बस में मैं, मैं सोच रही थी कि मतलब मम्मी बस तक मतलब दिखा दूं आप लोग को, पर बस आई ही नहीं थी। बस आने में लेट था और मैं भी सड़क पर आ गई थी, घर पे भी बहुत सारा काम था। अभी मैं घर चलती हूँ और क्या बताऊँ, सोची थी कि बस आ जाएगा, मैं बस तक मम्मी को बिठा के आऊँगी, पर बस आने में बहुत टाइम था, अभी आधा एक घंटा लग जाता, इसलिए हम घर आ रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सभी उसका हाथ पकड़ लो, हाँ यहाँ हाथ पकड़ लें सभी, इधर आओ, नहीं बेटा परी का हाथ पकड़ लो।
कुछ ले लें।
तो चलती हूँ मैं अब।
तो अभी घर पे छोटी सिस्टर कढ़ी बना रही थी और जो चावल है वो भी बैठा दी थी। तो अभी वो कढ़ी के लिए पकौड़े तल रही थी और मैं भी बगल में बैठी थी। और फ्रेंड्स, मेरा ना बहुत मन करता है वैष्णो देवी जाने का, पर देखिए माता रानी कब बुलाती हैं, कब उनकी मेहर होगी। तो इधर तड़के में कड़ी पत्ते का सिस्टर ने तड़का लगा दिया था और ये लाल मिर्च लहसुन अदरक का पेस्ट है वो डाल दी थी। फिर इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दी थी, आधे चम्मच के लगभग हल्दी डाली थी। और नमक अभी नहीं डालेगी, थोड़ी देर बाद नमक डालेगी जब कढ़ी उबाल लेगी तब। और मसाला भून लेगी वो। और ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला जो है वो भून गया है। इधर बेसन का घोल बनाया है, सिर्फ इसमें बेसन है और कुछ भी नहीं इसमें है। तो ये जो घोल है ना, ये घोल कढ़ाई में जो है वो डाल देगी और फिर इसे चला चला के जितनी क्वांटिटी हमें चाहिए, जितनी थिक ग्रेवी चाहिए, मतलब जितनी आपके फैमिली मेम्बर हो उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर दीजिएगा। तो हमने बड़े पतीले में बनाया है क्योंकि अभी हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग हैं। और जब वो कढ़ी उबाल लेगी तो ये पकौड़ों को जो है प्रेस कर करके इसने इसमें डाला है। और मैं पकौड़ों को प्रेस करके नहीं डालती थी, तो मैंने इससे ये सीखा है। और जब कोई और खाना बनाता है, रेसिपी शेयर करता है ना, तो कुछ ना कुछ नया आपको मिल ही जाता है उसमें, कि जैसे लगता है कि हाँ हमने ये कभी नहीं किया था, ये नया हमने सीखा है। और अभी ये नमक डाल देगी।
जब भी हम कढ़ी बनाते हैं तो हमें एक बात ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि कढ़ी में नमक हम लास्ट में ही डालते हैं, पहले नहीं डालते हैं, क्योंकि अगर हम पहले डालेंगे तो कढ़ी फट जाएगी, कढ़ी अच्छी नहीं बनेगी। इसलिए नमक हमें बाद में ही डालनी चाहिए। और आज का जो हमारा लंच था, कढ़ी चावल रोटी था। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल।